दोस्तों, Bihar में मटन की बहुत सारी डिशेस आपको खाने को मिल जाएंगी, मगर Muzaffarpur का अगर ये Mutton taash नहीं खाया तो समझिए मटन खाया ही नहीं। इसको बनाने का तरीका जितना अलग है उतना ही अलग इसको सर्व करने का तरीका भी है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, मज़ा आ जाएगा।
तो ये देखिए दोस्तों कितनी ह्यूज क्वांटिटी में ना यहाँ पे मटन को बनाया जाएगा। तो इसमें हर तरीके का पीस डाला जाता है।
जी जी, इसमें पूरा पीस रहता है टोटल।
अच्छा, तो कितना केजी होगा ये?
ये 20 केजी होगा।
मटन को ना अच्छे से मिक्स किया जा रहा है और उसके बाद इसमें डाले जाएंगे मसाले।
जी, इसमें तो मसाला डालेंगे,
हाँ हाँ, तो मसाला
उसके बाद हल्दी नमक डालेंगे।
ये आ गया दोस्तों मसाला। ये देखिए किस तरीके से मसाला इसमें पहले से प्री मेड बनाया हुआ है। ये सुबह ही बना देते हैं आप लोग मसाला ना, बिल्कुल प्रिपेयर करते हैं फ्रेश
ये मसाला आपको 11 बजे लाते हैं।
11 बजे के करीब।
जी।
क्या बात है दोस्तों, तो ये दिन में ना 3-4 लॉट इस तरीके से बना देते हैं जिस तरीके से भैया बता रहे थे। तो अभी इसको अच्छे से मिक्स किया जाएगा और जो इनकी जो बनाने का तरीका है ना वो भी मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से फ्लैट तवे के ऊपर इसको बनाया जाता है। ये गया ऊपर से हल्दी,
हल्दी है सर, इसमें हल्दी हो गया। अब नमक डालेंगे।
ये आ गया दोस्तों नमक।
जी, नमक हो गया।
और ये देखिए जितना मेजरमेंट है भैया का हाथ एकदम बैठा हुआ है, एकदम हाथ से नाप के हैं
अब इसको पूरा मिक्स करेंगे सर बढ़िया से।
जी। क्या बात, ये देख सकते हो दोस्तों किस तरीके से भैया इसको अच्छी तरह से मिक्स कर रहे हैं। मटन का जो होता है ना एक अपना खुद का वेट होता है और उसको चलाना, भाई साहब एक हाथ से पूरा पकड़ के अच्छे से मिक्स किया जा रहा है यहाँ पे, आप देखिए। और ये सारा मसाला इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो जाएगा,
जी, पूरा मिक्स हो जाएगा, पूरा मटन में लग जाएगा मटन।
यानी कि अच्छे से मिक्स करके इसको थोड़ी देर छोड़ा जाएगा।
नहीं, अभी स्टार्ट होगा, ये डालाएगा।
अच्छा, डलाएगा तवे के ऊपर सीधा।
जी
क्या बात, और ये बिल्कुल फ्रेश मटन आया ना आपके पास।
जी, एकदम फ्रेश।
तो ये है दोस्तों इनका ना स्पेशल तवा जिसके ऊपर ये बनाते हैं इसको। आप देख सकते हैं यहाँ पे ना बिल्कुल चौरस यानी स्क्वायर तरीके का ना यहाँ पे तवा है। अभी ये वाला लॉट खाली हो चुका है और दूसरा लॉट यहाँ पे बनने वाला है, जैसे मैंने आपको दिखाया ना अभी मिक्स करते हुए। तो यहाँ पे बनेगा और इसके अंदर ना अभी सरसों का तेल डाल दिया गया है, गर्म हो रहा है सरसों का तेल। जब सरसों का तेल अच्छे से गर्म होता है ना तो अपना जो कड़वापन है वो निकल जाता है उसका। तो उसके बाद इस मटन को इस पर डाला जाता है। और मैंने सुना है दोस्तों कि जो ये मटन है ना वो तकरीबन 10 से 15-20 मिनट के अंदर नहीं बिल्कुल तैयार हो जाता है। तो मैं भी देखूँ जरा मटन जो है ना वो 20 मिनट के अंदर किस तरीके से पक जाता है। ये देखिए भैया ले आए हैं यहाँ पे मटन और ये डाला जा रहा है इस तवे के अंदर, ये देखिए। और जो सरसों के तेल की खुशबू है ना दोस्तों वो एक अलग ही तरीके की आती है। तो ये देखिए मटन को इसके ऊपर डाला गया है और अच्छे से इसको पकाया जाएगा। ये देखो, ये देख सकते हो दोस्तों किस तरीके से ना मटन के पतले पतले पीसेस काटे गए हैं और इसको ना इसमें अच्छे से तेल में अब इसको पकाया जाएगा। तो भैया कितना टाइम लगेगा इसको पकने में?
20 minute sir.
20 minute.
जी
20 मिनट में बिल्कुल सॉफ्टली पक जाएगा, है ना? क्या बात है। इसके जो पीसेस काटे जाते हैं स्पेशली इसी के लिए, मतलब कि अच्छे से जल्दी पक जाए, मतलब पतले पतले पीसेस।
जी।
तो जैसे कि मैंने बताया दोस्तों, इसके ना जो पीसेस होते हैं वो बिल्कुल पतले पतले काटे जाते हैं और ये पूरे तवे के ऊपर आप देख सकते हो किस तरीके से इसको रखा हुआ है। और ये 20 मिनट के अंदर जैसे भैया बता रहे हैं बिल्कुल बन के तैयार हो जाएगा। अच्छा, इसको ढका जा रहा है अभी इसको, ताकि जो अंदर ही अंदर जो मटन है ना हमारा वो अच्छे से पके। इसको ढक के अभी कम से कम 5 मिनट इसको ऐसे ही छोड़ा जाएगा ताकि मटन जो हमारा अच्छे से पक जाए। तो भैया ये तवा आपने स्पेशली बनवाया होगा ना इस चीज़ के लिए?
हाँ, स्पेशली हम बनाए हैं, मटन ताश के लिए ही बनाया है।
हाँ, और ये जो मटन मैंने देखा कि इतनी जल्दी पक जाता है, इसके पीछे का मतलब क्या रीज़न है, इतनी जल्दी कैसे पक सकता है मटन?
रीज़न ये है कि छोटे खस्सी का Meat होती है, जैसे कि 10 केजी से नीचे का खस्सी लेते हैं, जिसको कि बिल्कुल पकने में आसान हो।
हाँ, अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा।
और मटन ताश क्या होता क्या है कि जो जहाँ हम Meat करते हैं, Meat करता है उसके बाद Meat कटने के बाद में उसको थोड़ा सा थापा जाता है, ऐसे ऐसे करके उसको थापते हैं, हाँ कूटते हैं।
हाँ हाँ। अच्छा, उसको कूटा मतलब मारते हैं तो उससे Meat वो फट जाता होगा, है ना?
हाँ Meat सॉफ्ट हो जाने के कारण में वो मटन ताश का मतलब ही होता है उसको अदब करना, और अदब करने के बाद उसको चाप मारना, चाप मारना।
हाँ हाँ हाँ। चाप मारना।
इस चाप मारने का प्लेट हो जाती है तो सीजने में आसान होता है।
अच्छा। हाँ हाँ।
और यहाँ सीजने का कारण ये होता है कि प्रत्येक पीस पर, यहाँ सीजने का कारण होता है कि प्रत्येक पीस पर एक कोल ताव देते हैं हम लोग, एक कोल ताव देते हैं, पूरा मटन बिछा हुआ होता है इस तरह का, हाँ इस तरह का बिछा हुआ होता है, जैसे कि प्लेटेड ताव सभी पर लगा हुआ।
हम्म। ओके। हाँ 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 हाँ।
जैसे कि घर में अगर ताव कढ़ाई में बनाते हो तो कढ़ाई में बनाते हो तो इस तरह की बनती है, और यहाँ पर पूरा फ्लैट लेवल है, पूरा बिछा हुआ है, जिसके कारण से पकने में आसान होती है एक ही साथ।
हाँ, कढ़ाई में अगर बनाते हैं उसमें नहीं होता। हाँ हाँ हाँ। हम्म। अच्छा, तो पता है इवनली सारा का सारा एक ही साथ कुक होता है।
हाँ,
ओके ओके, और तभी इतनी जल्दी पक भी जाता है ना?
इतनी जल्दी पकते हैं।
तो दोस्तों हमारे मटन को लगभग 5-6 मिनट हो चुके हैं पकते हुए और आप देख सकते हैं अभी से ही इसकी जो खुशबू है ना वो मैं महसूस कर सकता हूँ। मटन की जो एक खास खुशबू होती है ना मसालों की, वो अलग ही आ रही है। ये देखो, और बढ़िया तरीके से ही बिल्कुल बॉयल हो रहा है, पक रहा है। तो ये कुछ इस तरीके से यहाँ पे देख सकते हो आप। तो इसमें एंड में जब पकने लगता है तो थोड़े आधा पकने के बाद इसमें गरम मसाला डाला जाता है।
तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, चुस्ता का जो पीस है ना उसको काटा जा रहा है ताकि अच्छे से और अच्छे से पकने के लिए भी इसको,
जी।
ये देख सकते हो आप इसको ना, पीसेस को जो बड़े पीसेस है बेसिकली उनको काट दिया जा रहा है ताकि ये छोटे हो जाएं और अच्छे से तवे के ऊपर पके। तो जैसे हमारा मटन है ना बिल्कुल 20 मिनट के अंदर रेडी हो चुका है। और ये देखिए यहाँ पे सर्विंग की जा रही है, इस तरीके से ये पैक किया जा रहा है, सर्व किया जा रहा है। पतले पतले पीसेस ना जो हमारे निकाले जा रहे हैं इसमें से, देखिए किस तरीके से ये पूरा पक के तैयार है और अब लोगों को प्लेट्स में सर्व किया जा रहा है। तो दोस्तों रेट जो है मैं बताऊँ आपको, 200 रुपये के 4 पीस हैं और 100 रुपये में 2 पीस है। ये देखिए किस तरीके से यहाँ पे निकाला जा रहा है। और लोगों के जो लोगों के चॉइस होते हैं, या मुरमुरा के साथ, चावल के साथ या रोटी के साथ, किस चीज़ के साथ खाना है उसके साथ उनको यहाँ पे दिया जाता है। तो लिए दोस्तों ये लग गया हमारी प्लेट्स। मैंने ना 2 मटन हाफ में मंगवाए थे और साथ में रोटी मंगवाई है और साथ में ये हमारा मुरमुरा सा। ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये 2 प्लेट मटन है हमारी, जिसमें इस तरीके के कुछ मटन के पीसेज मिले। ये 2 प्लेट, मतलब कि एक प्लेट में 2 पीस। और आप मटन देख सकते हो क्या बढ़िया तरीके से ना मैश मतलब काटा गया है ताकि मटन जो है ना अच्छे से पके। और साथ में ये 2 पीस सीने का पीस है। और भाई साहब खुशबू इतनी ज़बरदस्त आ रही है मैं बता नहीं सकता। और ये हमारा मुरमुरा ऊपर से डाली गई है इसी मटन की ग्रेवी और साथ में ये रोटियां सर्व करी हुई हैं। तो टेस्ट करते हैं और देखते हैं कैसा है स्वाद। सबसे पहले ना मैं मुरमुरे के साथ खाना पसंद करूँगा क्योंकि दोस्तों मैंने बड़ा सुना मुरमुरे के बारे में। और बेसिकली चूड़ा और मिक्स है ये, देखिए आप इस तरीके से इसके ऊपर ना ग्रेवी डाली जाती है और ग्रेवी के साथ इनको ऊपर से प्याज और उसके साथ सर्व किया जाता है। तो भाई साहब अब तो बनता है हमारा मटन ताश खाना। बिल्कुल बहुत वेट किया, वेट किया क्या मतलब दूर से आ रहे हैं ना इसलिए वेट किया। भाई ये बाइट लेके देखते हैं कैसा है। जैसे मैं एक्सपेक्ट कर रहा था ना दोस्तों, जैसे मैं सोच भी रहा था कि जब मुरमुरे के साथ सर्व करेंगे ना ग्रेवी को तो काफ़ी क्रंचीनेस होने वाली है। तो रियली बहुत ही ज़्यादा क्रंची है जो ये मुरमुरा है ना, काफ़ी क्रंची है। और अपने मटन को टेस्ट करते हैं, आइए। वो मटन जो है ना वो भी लाजवाब होने वाला है क्योंकि जो ग्रेवी टेस्ट की है ना मैंने वो बहुत बढ़िया है। आइए पास आइए ज़रा, ये मटन का पीस दिखाता हूँ मैं आपको। आपने देखा मेरे सामने ही तवे पे डाला हुआ था और ये देखिए क्या बढ़िया तरीके से पका है, ये आराम से ये टूट जा रहा है, देख रहे हो बढ़िया तरीके से बिल्कुल मटन, वो भी 20 मिनट के अंदर पक के तैयार। और एक खास और बताता हूँ दोस्तों, ये मटन का पकने के पीछे राज क्या है वो जहाँ तक मैं समझ पाया हूँ ना, क्योंकि इन्होंने मटन के पीस को ना एक तो पतला काटा था और काट के ना उसको अच्छे से मतलब एक होता है ना कि छल्लीदार बना दिया था। तो उससे क्या हुआ कि वो मटन के अंदर जूसेस जो है ना, ऑयल जो है वो अच्छे से गया, उससे वो पक जाता है बहुत जल्दी। वाह, तो ये देख सकते हो आप, ये ले लिया हमने मटन और मुरमुरा। बहुत बढ़िया, एक अलग स्वाद है, एक नया तरीका है दोस्तों इसको खाने का, जो हम लोग बेसिकली एक्सप्लोर कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग हमारी तरफ नहीं मिलता। जैसे हम दिल्ली चंडीगढ़ में रहते हैं वहाँ पे ये सब चीज़ें नहीं मिलती। आम रोटी और चावल के साथ तो हम खाते ही हैं, मगर मुरमुरे के साथ ना मैं भी फर्स्ट टाइम खा रहा हूँ, बहुत लाजवाब। बढ़िया। तो लिए दोस्तों इस मटन के पीस के साथ ही ना मेरा जो ताश था ना, मटन ताश, वो तो मैंने फिनिश कर दिया, देख सकते हो चूड़ा भी खत्म कर दिया, रोटियां भी खत्म कर दिया और मटन भी हमारा ऑलमोस्ट फिनिश ही है। बड़ा मज़ा आया दोस्तों खा के। मैं आपको बोल सकता हूँ दोस्तों, इस तरीके का मटन ना आपने कहीं भी नहीं खाया होगा। ये एक Bihar का टेस्ट, अलग ही Bihar का टेस्ट है। आप भी आइए यहाँ पे Muzaffarpur में आज हम आए हैं और यहाँ पे हमने मटन ताश ट्राई किया, बड़ा मज़ा आया। आप भी आइए, इसको टेस्ट जरूर करिएगा। एड्रेस की चिंता मत करिएगा, सब कुछ ना नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बस यहाँ पे आइए और इसको टेस्ट करके देखिए और हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि कैसा लगा आपको। भाई मुझे तो बड़ा मज़ा आया। इनके मसाले जो है ना वो भी बड़े फ्लेवरफुल से हैं, और इनकी जो मैंने देखी ना तरीके से जिस तरीके से ग्रेवी सर्व करी, ग्रेवी बनाई तो थी नहीं मगर फिर भी इसके अंदर ग्रेवी है। और जो खा के ना जो बटर नहीं, मैं कहूँ जो मटर का जो खुद का जो चर्बी होती है ना उसका जो फ्लेवर है बड़ा ही लाजवाब। और मटन को ना अच्छी तरीके से सिर्फ भुना ही गया है दोस्तों, अच्छे से भून के पकाया गया था तो उसका एक अलग ही फ्लेवर आ रहा है, बड़ा ही लाजवाब। तो चलिए दोस्तों इसको हम यहीं फिनिश करते हैं, इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं और नए जायके की तलाश में चलते हैं Bihar में और देखते हैं क्या क्या नया मिलता है। तो ये वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिए। साथ ही साथ हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो करिए। तो इस वीडियो में इजाज़त दीजिएगा दोस्तों, बाय बाय।